दोस्तों आपका सो अगत है आपके अपने चैनल टॉप से अटूडे में आज हम डिसकर्स करने वाले सान फार्मा एडवांस रिसर्च कंपनी लिम्रिड इसे स्टॉक के अंदर आज के दिन पांच रुपे की तेची देखने को मिल रही हैं और ये स्टॉक डेड़ परसेंट क के करीबन की रैली दिखास चुका है इस्टॉक करेंट लेबल पर दोस्तों पचीस रुपे पर ट्रेड कर रहा है हम इस वीडियो के माध्यम से ये डिसकर्स करेंगे किसे स्टॉक के अंदर फ्यूक्चर में क्या टार्गिट एचीव हो सकते हैं और हमें स्टॉक लूस कहां पर ट्रेड करके रखना चाहिए इस्टॉक का चार्ट पैटन देखें तो सबसे पहले इस्टॉक का पिछला सपोर्ट की बात करें तो 235 रूपीज के पास था जो आप रैड कलर की ओरिजेंटल लाइन देख रहे हैं वहाँ पर इस्टॉक लगबग 4 टाइम सेम प्राइस क करने के बाद इस्टॉक के अंदर एक बाउंस बैक देखने को मिल रहा था पर जब इस्टॉक ने इस प्राइस को प्रिक डाउन दिया था तो वहाँ पर इस्टॉक के अंदर काफी ज्यादा करेक्शन देखने को मिले और नीचे में इस्टॉक ने एक लोग बना लिया है त 218 रूपीज का, 218 रूपीज का इस पॉइंट पर स्टॉक नहीं एक लोग बनायागा और यहां से अब इसे स्टॉक के अंदर निचले लेबल पर एक बाइंग देखने को मिल रही है, उपर में स्टॉक जब तक 235 रूपीज के प्राइस को प्रिक आउट नहीं देता, क्योंकि 235 रूपीज से स्टॉक के अंदर रुकावट रेंज अब बनता हुगा नजर आएगा, क्योंकि स्टॉक का जो पिछला सपोर्ट लेबल था, इस टॉक ने एक अहम सपोर्ट लेबल को ब्रिक डाउन दियाएगा, तो नीचे में अगर आप इस स्टॉक के अंदर एक पोजीशन बनाना चाते हैं, तो 218 रूपीज का एक इंपोर्टेंट स्टॉक लूज टेड करें, उपर के अच्छा रिटर्न बनता हुगा नजर आएगा, ये वीडियो एजूकेशन परपस के लिए बनाई गई है, बाई और सैल की कोई रिकमटेशन नहीं है, करता हुगा